चालीस वर्षीय गवर्नमेंट सर्वेंट हैं और इन्होंने Promotion के चांसेस अपने पूछे हैं। चालीस वर्ष के व्यक्ति हैं। अब यदि हम इनकी जो लक लाइन जो बहुत अच्छी बनी हुई है, बिल्कुल टच होते हुए लाइफ लाइन को शनि पर्वत पर पहुंचकर गुरु पर्वत तक जा रही है, तो ये बहुत अच्छे योग बना रही है। इसी पर यदि हम चालीस की उम्र को देखते हैं तो लगभग यहाँ पर एक राहु की मार हुई है। यहाँ पर एक और राहु रेखा है। अब ये दो साल की पीड़ा तो इनको रहेगी, या तो ये राहु भगवान का उपाय करें। इस प्रकार के फॉर्मेशन जब भी होते हैं तो आप देखेंगे कि हमारे जो नीचे तक लाइफ लाइन, माफ़ कीजिए, जो लक लाइन होती है उसके अंदर इस प्रकार के आइलैंड्स का फॉर्मेशन हो जाता है। यहाँ पर भी आपको दिखेगा। और ये जो लाइन है ये मोटी हो गई है, तो इनका लक इतना अच्छा काम नहीं कर रहा है। दूसरा, इनका चंद्रमा का पर्वत है, इनके ट्रांसफ़र के चांस चांसेस बहुत अच्छे हैं, कहीं बाहर जा सकते हैं, एक ऊंचे पद पर जा सकते हैं। सूर्य रेखा लंबी है तो ये भी सरकारी नौकरी को और पुष्ट करेगी उसके योगों को, और आगे Promotion के चांसेस भी देंगी। अब देखिए, इस हाथ में सूर्य की रेखा है और इस प्रकार अगर तीन राहु की रेखा उसको क्रॉस कर रही है तो ये एक पितृदोष की संभावना पूरी इसमें आ रही है। तो एक पितृदोष का भी इनको उपाय कर लेना चाहिए। सूर्य रेखा जो काफ़ी लंबी थी, सूर्य रेखा जो पूरी लंबी होती हुई यहाँ तक आ रही है, अब यहाँ तक तो ठीक है, अब इसके बाद ये गायब हो जा रही है, इतनी रेखा इनकी गायब हो गई है। और ऊपर की रेखा भी अब उसमें डेटोरेशन चालू हो जाएगा। जो पैतृक संपत्ति के स्थान हैं, देखिए इधर भी उनका इस प्रकार का अगर आइलैंड बन रहा है पैतृक संपत्ति में तो वो भी फंस जाएगी। तो सरकार से लाभ मिलने की जो चांसेस हैं इन तीनों रेखाओं के कारण फ़िलहाल तो अभी नहीं होगा, और यहाँ पर भी इनको एक रेमेडी करनी पड़ेगी। तो राहु की रेखाएँ कुछ प्रबल रेखाएँ हैं, काफ़ी सारी हैं, और अगर आप लाइफ लाइन को देखेंगे तो लाइफ लाइन की शोभा को तो बिगाड़ दिया है, और जो लाइफ लाइन है वो दरदरी होके चल रही है। कंफर्ट जोन जो है इनका देखिए ये भी डबल लाइन हो गई है इस प्रकार का, तो इनको कंफर्ट लाइफ में कम मिलेगा। शुक्र का पर्वत थोड़ा सा दबा है, अपॉर्चुनिटी फिर भी अच्छी है, औसत से तो बहुत अच्छा है, लेकिन इस पोर्शन में दबाव आ गया है। गुरु का पर्वत बहुत अच्छा बैलेंस है और ज्ञान इनके पास अच्छा है। यहाँ से माइंड लाइन निकली है, गुरु पर्वत से अगर माइंड लाइन निकली होती है तो ये सबसे अच्छा योग बनाती है। शनि के पर्वत पर इस प्रकार लाइन जो इनकी खड़ी लाइन है ये इनको सब समस्त योग और भोग सुनिश्चित कर रही हैं। इसी लाइन पे आप देखिए अब यहाँ पर एक आइलैंड की स्थिति हो गई है, और जब भी हमारी जो लक लाइन है शनि पर्वत पर, अगर इस तरफ टर्न होती है, यानी कि सूर्य की तरफ वो देखती है, तो पॉलिटिक्स से भी धन मिलने की बहुत अच्छी चांसेस होते हैं। इस प्रकार का कोई गवर्नमेंट सर्वेंट है जो सरकारी नौकरी में है और उसकी जो लक लाइन है वो सूर्य पर्वत की तरफ झुक जाती है, तो ये बहुत प्रबल योग बनाती है। ये सीधे शीर्ष पर ले जाने वाली वाली रेखा होती है। तो ये भी रेखा सही है, ये भी रेखा सही है। मैं इनको अनुशंसा करना चाहता है कि सूर्य पे जो काम चल रहा है इन तीन रेखाओं का, राहु की, इससे बचना होगा, नहीं तो ये रेखा क्या करेगी, सूर्य की जो लाइन अभी भी अच्छी बनी हुई है उसको नष्ट करेगी या उसके अंदर यव की स्थिति लाएगी। ये रेखा अभी अभी फ़िलहाल तो मोटी हो गई है, लेकिन अब बहुत बारीक से देखेंगे तो अब देखिए यहाँ पर एक यव पड़ गया है। तो ये, ये, ये वाली रेखा में डेटोरेशन नहीं होना चाहिए, ये इनको बचा के रखना है। तो इनको तत्काल एक राहु के उपाय कर लेना चाहिए। और राहु ने इनके योगों को भी बिगाड़ा है। देखिए एक रेखा इस प्रकार निकलती है राहु की, ये बुध का पर्वत है और जब बुध के पर्वत तक अगर यहाँ तक लाइन पहुँच जाती है तो वाक क्षमता बहुत अच्छी मिल जाती है, वाणी की शक्ति बहुत अच्छी हो जाती है जातक के पास में। लेकिन जब यही रेखा इस प्रकार घूमकर और ये बेसिक फैलेंज को पार कर जाती है तो बुध भी गड़बड़ हो जाते हैं, जबकि इनकी वाक क्षमता बहुत अच्छी है। खड़ी हुई लाइनें, ये सब हीलिंग लाइंस, ये सब इनको बहुत अच्छे योग प्रदान कर रही हो। लेकिन ये वाले पैटर्न से बचना होगा हमें। ये वाला जो पैटर्न बना है ये खतरनाक पैटर्न बना है। तो बुध डिस्टर्ब हैं, सूर्य भी इनके डिस्टर्ब हैं, चंद्रमा इनको सारे योग दे रहे हैं। और यहीं से आप देखिए एक लक लाइन और थी इस प्रकार जो मेन लक लाइन में इसमें जोड़ रही थी, लेकिन वो नष्ट हो गई है, यहीं तक आके रुक गई है। कारण इसका क्या है कि शनि पर्वत पे थोड़ा सा डिस्टरबेंस इस प्रकार का यव बना है। अब ये भी क्यों बना है वो भी जान लेते हैं। देखिए मंगल की तरफ से आने वाली कुछ नकारात्मक रेखाएं डबल होके इस प्रकार शनि पर्वत पर पहुंच रही है। आने वाली स्थिति में होता क्या है कि महीने दो महीने बाद में इस प्रकार की एक वक्री लाइन दौड़ जाएगी शनि पर्वत पर, तब ये योग और भोग को ज़्यादा नुकसान करेंगी। तो इनको करना क्या चाहिए, इनको मंगल का पूजन कराना चाहिए, क्योंकि ये ये जो रेखाएं निकल रही हैं राहु की, ये मंगल क्षेत्र से निकल रही हैं। मंगल यहाँ से दबे हुए हैं, यहाँ से दबे हुए हैं। और आप देखिए जो इनका सपोर्ट सिस्टम है जिसे गार्जियन एंजल लाइन कहते हैं, वो तो लाइन पूरी तरह ही मिट गई है। इस प्रकार लाइन बनी थी आज से इनके साल भर पहले, लेकिन साल भर में ये पूरी तरह नष्ट हो गई है। इस प्रकार के यव के फॉर्मेशन आ रहे हैं और मंगल ऑलमोस्ट एक क्रॉस जैसा एक फॉर्मेशन भी बना रहे हैं।
मंगल के पूजन से केवल एक रेमेडी कर लेने से राहु भी शांत हो जाएँगे और सूर्य भी शांत हो जाएँगे। बुध के ऊपर भी योग बल बढ़ जाएगा। मेरी इनसे अनुशंसा है कि एक मंगल का पूजन ज़रूर इन्हें कराना चाहिए, मंगलनाथ मंदिर उज्जैन में, और सूर्य भगवान की उपासना भी करना चाहिए, क्योंकि मनी का ट्रायंगल पूरी तरह से यहाँ से खुल गया है। मनी का ट्रायंगल जब तक नहीं बनेगा तो बड़ा Promotion और उच्च वेतनमान ये नहीं देगा। दूसरा मणिबंध भी इनका देखिए, जो धन की स्थिति को बताता है, वो भी इस प्रकार की डबल लाइनों से आच्छादित हो गया है। और यहाँ पर भी देखिए आप, ये इस तरह का फॉर्मेशन हो जाना, बीच में छोटे छोटे आइलैंड हो जाना, फिर ये डबल रेखाओं से ये कट जाना, तो मणिबंध भी अब टूटने की कगार पर है। तो ये दो उपाय इनको कर लेना चाहिए, यही अनुशंसा मैं इन्हें करता हूँ। जानकारी स्पष्ट हो, श्री गणेश करें। Palm Blog को सब्सक्राइब करिए।